Makar Sankranti को लेकर देश भर में यही भ्रम है कि चौदह जनवरी को मकर संक्रांति है या पंद्रह जनवरी को। आइए हम आपको बताते हैं कि किस दिन मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाए। वाराणसी के पंचांगों के साथ साथ देश के अन्य भागों में सूर्य का राशि परिवर्तन चौदह जनवरी की रात आठ बजे है। इस हिसाब से मकर संक्रांति का पर्व पंद्रह जनवरी को मनाया जाएगा। सूर्य के मकर राशि में प्रवेश के साथ ही सभी मांगलिक कार्यक्रम भी शुरू हो जाएंगे, इसलिए भी तिथि का विशेष ध्यान रखा जाता है। आपको बता दें कि सूर्य का राशि परिवर्तन चौदह जनवरी की रात को हो रहा है, इसलिए सूर्योदय के हिसाब से पंद्रह जनवरी को ही मकर संक्रांति का पर्व देश भर में मनाया जाएगा। इस पर्व पर समुद्र में स्नान के साथ साथ गंगा, यमुना, सरस्वती में भी स्नान दान का विशेष महत्व होता है। विशेषकर मकर संक्रांति पर दान को प्रभावशाली बनाया जाता है। अब आपको बताते हैं कि तिल और गुड़ से बने लड्डुओं का क्या महत्व है मकर संक्रांति के दिन। माना जाता है कि इस दिन सभी देवता भगवान विष्णु और महालक्ष्मी का पूजन अर्चन करके दिन की शुरुआत करते हैं। विष्णु भगवान के शरीर से उत्पन्न तिल के द्वारा बनी वस्तुएं और लक्ष्मी जी द्वारा उत्पन्न गन्ने के रस से बने सभी वस्तुएं, गुड़, तिल आदि इस दिन खाया जाता है और एक दूसरे को दिया जाता है। मकर संक्रांति का पर्व देश भर में अलग अलग भागों में अलग अलग तरीके और अलग अलग नामों से मनाया जाता है, लेकिन सब जगह इस बार कॉमन यह है कि इस दिन तिल गुड़ का खाना और इसका दान करना शुभ माना जाता है। सदियों से इस दिन काले तिल के लड्डू खाने की परंपरा चली आ रही है। पौराणिक कथा के अनुसार सूर्यदेव ने अपने बेटे शनि देव का घर कुंभ क्रोध में जला दिया था। कुंभ राशि के स्वामी शनि हैं और इस राशि को ही अपना घर माना जाता है। घर को जलाने के बाद जब सूर्यदेव घर देखने पहुंचे तो काले तिल के अलावा सब कुछ जलकर राख हो गया था। तब शनिदेव ने सूर्यदेव का स्वागत उसी काले तिल से किया था। शनिदेव के व्यवहार को देखकर सूर्यदेव प्रसन्न हो गए और उन्होंने शनिदेव को एक और घर मकर रहने के लिए दिया। साथ ही ये वरदान भी दिया कि जब कभी सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे तो उनका घर धन धान्य से भर देंगे। साथ ही इस दिन जो लोग काले तिल और गुड़ सूर्यदेव को अर्पित करेंगे उन्हें सूर्य और राशि दोनों की कृपा प्राप्त होगी और खूब तरक्की करेंगे। मकर संक्रांति के दिन ये दोनों चीजें खाने और दान करने से सूर्यदेव और शनिदेव दोनों की कृपा प्राप्त होती है। मान्यता है कि लाइफ में सफलता पाने के लिए इन दोनों की ही कृपा बनी रहनी चाहिए। कहते हैं इस दिन तिल गुड़ खाने से घर में सुख समृद्धि का वास होता है और सारी खुशियां मिलती है।